नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से मैं अपने YouTube channel venkatesh h pujar में तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो आज मैं एक नई फिल्म के review देने जा रहा हूं। वो कौन सी है? वो है कन्नड़ा इंडस्ट्री की सैंडलवुड की फिल्म हेड बुश। तो फिल्म कैसी है, वन वर्ड review में बताना चाहूँगा। Film it's a good film, बहुत ही अच्छी फिल्म बनाई है। अगर इसके फर्स्ट हाफ की बात करूं तो फर्स्ट हाफ पे कहीं पे स्लो लगती है फिल्म, लेकिन क्योंकि उसमें कैरेक्टर बिल्डिंग होता जाता है एक एक का, तो ये फिल्म जो है मैंने कन्नड़ा भाषा में ही देखी है, तो आगे शायद हिंदी में रिलीज़ हो सकती है। तो फर्स्ट हाफ इसका कुछ स्लो जाता है, लेकिन जो सेकेंड हाफ है बहुत ही सुपर है। अगर इसकी स्टोरी प्लॉट के बारे में बात करेंगे तो ये जो है बेंगलोर में जो अंडरवर्ल्ड था और वहाँ पे जो मेनली एमपी जयराज जो थे अंडरवर्ल्ड के, उनके बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है, तो उन्हीं के बारे में ये फिल्म है। तो प्रोडक्शन की बात करें तो इस फिल्म को जो एक्टर हैं main leading actor Dolly Dhananjaya, उन्होंने खुद प्रोड्यूस किया है और उनके साथ रामको सोमन्ना है। कहीं पे प्रोडक्शन वैल्यू इसकी थोड़ी कमज़ोर लगती है क्योंकि वो उतना लगता नहीं है कि इतना बजट डाल के बनाया गया है भाई, इसमें कहीं डल मारती है फर्स्ट हाफ में। तो इसको डायरेक्ट किया है शून्य ने, जो कि अपनी पहली फिल्म डायरेक्ट कर रहे हैं, जो कि है हेड बुश। तो बहुत ही अच्छा उनका डायरेक्शन डिपार्टमेंट जो है बहुत ही अच्छी तरह से उन्होंने संभाला है, क्योंकि जो भी आ, अदर अदर और जो भी उनके हैं सपोर्टिंग में, सबको उन्होंने अच्छे से संभाल रखा है। फर्स्ट हाफ कहीं पर डल मारता है, लेकिन ओवरऑल फिल्म जो है आपको बोर नहीं होने देती है और बहुत ही अच्छी फिल्म उन्होंने डायरेक्ट की है, यही मैं बोलना चाहूँगा। तो इस फिल्म को लिखा है अग्नि श्रीधर ने, क्योंकि ये जो फिल्म है उनकी ही लिखी हुई बुक जो है उसमें आधारित है, तो उसका जो मेन पूरा स्टोरी है तो इन्होंने ही लिखा हुआ है। बहुत ही अच्छी तरीके से उन्होंने इस फिल्म की जो पटकथा है उसको लिखा है। तो आगे बात करेंगे इस फिल्म के म्यूज़िक संगीत के बारे में। तो इस फिल्म में जो दो सॉन्ग हैं मुझे बहुत ही एवरेज लगे, लेकिन इसका जो म्यूज़िक और बीजीएम था, म्यूज़िक मुझे कुछ डर लगा, लेकिन बीजीएम जो चरण राज ने दिया है बहुत ही सुपर्ब है। अब हम बात करेंगे इस फिल्म में जो स्टार कास्ट है उनकी परफॉर्मेंसेस के बारे में। तो पहले हैं डॉली धनंजया, जो कि एमपी जयराज के कैरेक्टर में हैं। बहुत ही अच्छा और सुपर एक्सीलेंट बोलना चाहूँगा, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। जब जब वो स्क्रीन पे आते हैं एकदम लोगों को बांध के रखते हैं और एकदम पीक लेवल पे एलिवेशन चले जाते हैं। अगली हैं पायल राजपूत। मुझे लगा था खाली एक सॉन्ग के लिए आई हैं वो इस फिल्म में, उसके बाद चली जाएंगी, लेकिन इस पे वो एमपी जयराज की बीवी का कैरेक्टर का निभा रही हैं, बहुत ही अच्छी तरह से उन्होंने भी निभाया है। अगले हैं लूज मादा योगी, उन्होंने भी बहुत ही अच्छी तरीके से इस फिल्म में अपना जो कैरेक्टर था निभाया है, लेकिन उनको कहीं इसमें कम यूज़ किया गया है, मुझे लगता है कहीं पे वो डल लगते हैं। शायद आगे भी अ, अगले जो इसका वॉल्यूम आने वाला है, ये फिल्म जो अगले पार्ट में भी आने वाली है, तो उसमें शायद उनका रोल ज़्यादा हो सकता है। अगले हैं श्रुति हरिहरन, उनका भी बहुत ही अच्छा अद्भुत उन्होंने इसमें परफॉर्मेंस दी है।
रघु मुखर्जी ऐसे एमएलसी बहुत ही अच्छा और सुपर परफॉर्मेंस है। अगले हैं वशिष्ठा, जो कि हाफ में बैंग में आते हैं और एकदम माइंड गेम्स खेल जाते हैं, बहुत ही अच्छा उनका भी परफॉर्मेंस है। ये फिल्म जो है मेनली अंडरवर्ल्ड के बारे में सब बोल रहे हैं, अंडरवर्ल्ड को एकदम बढ़ावा दे रहे हैं, गैंगस्टर्स को बढ़ावा दे रहे हैं। फिल्म एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती है ऐसा मेरा मानना है, और ये एंटरटेनमेंट बहुत अच्छी तरीके से कर रही है। और इसमें जो एमपी जयराज है उनका कैरेक्टर अगर स्टार्ट हुआ है तो शायद अगले जो इसका वॉल्यूम बनेगा वॉल्यूम टू, उसमें उसको ख़त्म भी करने वाले हैं। तो ये नहीं कि उसको ही खाली बढ़ावा दिए जा रहे हैं, एक जो चीज़ शुरू होती है वो ख़त्म भी होती है, तो वो भी हमको समझने की ज़रूरत रहती है। तो ओवरऑल फिल्म जो है बहुत ही अच्छी है। अब बात करेंगे इसके पॉजिटिव और नेगेटिव्स के बारे में। तो इस फिल्म का पॉजिटिव के बारे में अगर हम बात करें तो वो है इसकी स्टोरी प्लॉट और परफॉर्मेंसेस, इसकी बीजीएम और इसका जो डायरेक्शन है सोनिया का बहुत ही अच्छा है। इसकी सिनेमाटोग्राफी, इसकी कोरियोग्राफीज और इसमें जो कॉस्ट्यूम्स यूज़ की गई हैं बहुत ही अच्छी हैं। तो ओवरऑल जो है फिल्म बहुत ही अच्छी बनाई गई है। जिन्होंने भी अभी नहीं देखा इस फिल्म को जाके देख सकते हैं। इस फिल्म के नेगेटिव के बारे में बात करें तो इसके सॉन्ग्स जो हैं बहुत ही डल लगते हैं। इसका फर्स्ट हाफ जो है वो स्लो है और इसके लोकेशंस जो हैं ऐसा लगता है बार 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 आपको एक ही लोकेशन पे लाया जा रहा है फिल्म में, तो वो कहीं डल लगता है। तो ओवरऑल डॉली धनंजय के जो फैंस हैं वो इस फिल्म को बहुत ही एंजॉय कर सकते हैं और ये फिल्म बहुत ही अच्छी तरीके से बनाई गई है। उतना ब्लॉकबस्टर भी नहीं बोलता हूँ, लेकिन एक टाइम तो आप इसको देख ही सकते हैं। ये फिल्म कन्नड़ा भाषा में इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ ऑल ओवर इंडिया रिलीज़ की गई है, तो आप इसको विद सबटाइटल्स अगर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो आगे अगर आप इसी तरह के मूवीज़ रिव्यू देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।